Hey guys, welcome to SSC Adda 24/7। आप सभी का स्वागत है आज के सेशन में। मेरा नाम है समीर सिंघल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का जो सेशन है गाइस, ये है आपका Fundamental Rights Part-4। तो Fundamental Rights यानी कि मौलिक अधिकार के भाग 4 में जो है आज हम चर्चा करेंगे अनुच्छेद 31 और 32 के बारे में, यानी आर्टिकल 31 और 32। लास्ट सेशन जो हुआ था पिछले वेडनेसडे हुआ था, तो उसमें हमने बात करी थी अप टू आर्टिकल 30 यानी अनुच्छेद 30 तक हमने चर्चा करी थी। सो, एक बार जरा आप सब ये बता दीजिए, am I loud and clear, कि आवाज़ ठीक होगी? वैसे मैंने चेक किया है, आवाज़ ठीक है, ठीक है। तो जो इशू था वो सॉल्व हो चुका है अब। चलिए, तो गाइज आज के सेशन में हम आर्टिकल 31 और 32 पर चर्चा करेंगे। काफ़ी सारी चीज़ें उससे पूछी जाती है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये दोनों आर्टिकल्स। और साथ-साथ जो है हम रिट्स पर भी चर्चा करेंगे, ठीक है। जो आपके मौलिक अधिकार होते हैं उसको क्या कहते हैं, फंडामेंटल कहते हैं, यानी कि आपके मौलिक हैं वे, वे गारंटीड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन है। तो गारंटीड है तो संविधान तो आज से 70 साल पहले लिखा गया, ठीक है, या फिर एनफोर्स हुआ 70 साल पहले 26 जनवरी 1950 को। लेकिन बात यह आती है कि 70 साल पहले लिखी गई किसी चीज़ को जो कि आपको गारंटी दी गई थी, वो आज भी आपको गारंटी कैसे है? तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे कि कैसे वो आपको गारंटीड हैं संविधान द्वारा, या संविधान ने किस बॉडी को रेगुलराइज किया है कि वो ये चेक करे कि आपके संवैधानिक, आपके मौलिक अधिकार आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसी पॉइंट के साथ इस सेशन की। और गाइज ये जो है 77% डिस्काउंट है मेरे रेफरल कोड Y203। सो आप कोई भी स्टडी मटेरियल खरीदते हैं उस पर आप कोड यूज कीजिए Y203 for the maximum discount, ठीक है। और सेशन को शुरुआत करने से पहले सभी बच्चे एक बार सेशन को शेयर कर दें और लाइक कर दें, और भाई अपने आंसर्स तो कमेंट करते ही रहिएगा। और साथ साथ जो है एक बार शेड्यूल पर बात कर लें तो गाइज मैं आप लोगों से मिलता हूं मंडे से वेडनेसडे दोपहर 1:30 बजे, यानी कि AFCAT और CDS एग्जाम के लिए General Studies में, और शाम 4 बजे फॉर द SSC एग्जाम्स, ठीक है। तो यहाँ पर भी मेरे साथ शाम को ज़रूर जुड़िएगा। वहाँ पर आज मैं पॉलिटी पर चर्चा करने वाला हूँ, पॉलिटी के संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। तो गाइज हमने लास्ट सेशंस में हमने इन सब पॉइंट्स पर तो बात करी थी। पार्ट थर्ड में मौलिक अधिकार आते हैं, Fundamental Rights आते हैं 14 से 32 अनुच्छेद तक, मैग्ना कार्टा कहा जाता है, और ये प्रावधान हमने यूएसए से लिया है। आज जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा, जो हमारी प्रायोरिटी रहेगी, वो वो रहेगा आर्टिकल 31 यानी कि राइट टू प्रॉपर्टी, और दूसरा रहेगा राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो इन्हीं पॉइंट्स पर हम आज चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं article 31, that is the right to property. Guys क्या आती है इसमें? इसमें बात आती है राइट टू प्रॉपर्टी यानी कि संपत्ति का अधिकार। क्या आता है? संपत्ति का अधिकार आता है, राइट टू प्रॉपर्टी आती है। अब ये राइट टू प्रॉपर्टी क्या होती है, ठीक है भाई, हमारे पास जो है पहले संपत्ति का अधिकार होता था, लेकिन इस आर्टिकल को, इस अनुच्छेद 31 को क्या कर दिया गया, इस अनुच्छेद 31 को यहाँ पर भंग कर दिया गया, इसको खत्म कर दिया गया और इसको क्या बना दिया गया, इसको लाया गया आर्टिकल 300 ए में। किसमें लाया गया? आर्टिकल 300 ए में इसको रखा गया और इसको क्या बना दिया गया, इसको एक लीगल राइट बना दिया गया, एक कानूनी अधिकार का दर्जा इसको दे दिया गया, लीगल राइट बना दिया गया अंडर आर्टिकल 300 ए, जो कि पहले एक मौलिक अधिकार था, एक Fundamental Right था, वो अब क्या बन चुका है, एक लीगल राइट, यानी कि कानूनी अधिकार। यानी मतलब ये है कि आप लोग हैं या मैं हूं या देश में कोई भी व्यक्ति है, उसके पास जमीन को खरीदने का अब कोई मौलिक अधिकार नहीं बल्कि एक कानूनी अधिकार है। कानून आपको अधिकार देता है कि हाँ आप जमीन खरीद सकते हो, लेकिन जमीन को हमेशा अपने पास रखने का मौलिक अधिकार आप लोगों के पास नहीं है। ठीक है, अब इससे ये मत समझ के बैठ जाना कि जो आपकी जमीन है वो कोई भी हड़प लेगा, ऐसा नहीं होता। ठीक है, समझो बात को। एक्चुअली में ये अमेंडमेंट हुआ था और ये अमेंडमेंट कौन सा अमेंडमेंट था, ये था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट, चवालीसवां संशोधन हुआ था। कब हुआ था? 1978। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ था 1978 में, जिसमें कि आपके इस मौलिक अधिकार को खत्म करके क्या बना दिया गया था, एक लीगल राइट यानी कि कानूनी अधिकार बना दिया गया था। So very good evening, sorry very good afternoon to all of you, very good afternoon Rahul, Priya. चलिए बात करते हैं तो चवालीसवां संशोधन 1978। अब इस चीज में क्या कहा गया, देखिए उस समय जो गवर्नमेंट थी, गवर्नमेंट होती थी मोरारजी देसाई। उस समय हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? मोरारजी देसाई। और जनता दल पार्टी की सरकार होती थी। इन्होंने चेंजेस किए। क्या चेंज किया कि देखो हमारे देश में विकास चल रहा था, विकास दुबे वाला विकास नहीं, विकास विकास वाला डेवलपमेंट वाला विकास, ठीक है। तो हुआ क्या कि जब ये डेवलपमेंट चल रहा था तो डेवलपमेंट चलने के लिए क्या चाहिए आपको? जमीन चाहिए भाई, आपको पटरियां बिछानी है, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, आपको बिल्डिंग्स बनानी है, ब्रिजेस बनाने हैं, आपको क्या चाहिए? जमीन। जमीन किसके पास है? ज्यादातर लोगों के पास। तो लोगों से जब भी आप देखेंगे कि कभी कोई हाईवे वगैरह बनता है तो उस स्थिति में क्या होता है कि उन लोगों की जमीन ले ली जाती है, ठीक है, जमीन को लिया जाता है और वहां पर फिर उनको हर्जाना मिलता है। तो लोगों ने, कुछ लोगों ने तो दे दिया, कुछ लोगों ने कहा कि भाई हम अपनी जमीन क्यों दें, हम हमारी जमीन के, हमारी जमीन का हमारे पास मौलिक अधिकार है। और आपको एक बात पता हो कि अगर कोई व्यक्ति या कोई यूनियन या कोई स्टेट या कोई भी अथॉरिटी आपके मौलिक अधिकार का हनन नहीं कर सकती, अगर हनन करती है तो आप सीधा कहाँ जा सकते हो? सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट में जा सकते हो। वो कैसे जाओगे वो भी आगे मैं बात करूंगा। तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट आप जा सकते हो। तो भाई लोग वाग जो थे वो जाने लगे सीधा अपना यहाँ सुप्रीम कोर्ट। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई मेरे पास के सारे दिन यही काम रह गया कि मैं आपके 100-100 गज की जमीन, 200-200 गज की जमीन के लिए मैं आप लोगों के लिए सारे दिन आपकी जो क्वेरीज हैं उनको लेता रहूं। तो उसने कहा सरकार को, सरकार ने यहाँ पे जो है चेंजेस किए और चेंजेस ये किए कि मौलिक अधिकार में से इसको हटाया और इसको एक कानूनी अधिकार बनाया। लोगों ने कहा कि भाई आप जो है हमारे मौलिक अधिकार को कैसे छेड़ रहे हो, ये तो आप बेसिक स्ट्रक्चर। तो उन्होंने कहा देखो बेसिक स्ट्रक्चर के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं हुई, लेकिन ये जो राइट टू प्रॉपर्टी है ये एक तरह का यहाँ पर एक डिस्टर्बेंस बन रहा है, तो हम इसको इसलिए लीगल राइट बना रहे हैं। आपके पास कानूनी अधिकार है जमीन को खरीदने का, लेकिन अगर कभी देश को जरूरत पड़ती है और आपकी जमीन की वहां पर जरूरत में आपकी जरूरत पड़ती है तो उस जमीन को आपको देना होगा। ये बात बताई गई आपके अनुच्छेद 300 ए में, इसको लीगल राइट कर दिया गया और अब आपके पास जो है ये एक क्या है, कानूनी अधिकार है। इसी के साथ साथ 19 एफ को भी खत्म किया गया, जिसमें कि आपका freedom to acquire the property, यानी कि संपत्ति को अपने पास रोकने का अधिकार आता था, ठीक है, तो वो भी यहाँ पर खत्म किया गया था, 19 एफ में खत्म किया गया था, ठीक है। तो ये चीज आ जाती है। चलिए, तो ये चीज आ गई, ठीक है। सो आई होप यहां तक सबको क्लियर होगा, ठीक है। तो यहां तक की बातें सबको क्लियर होंगी। तो ये था गाइस आपका आर्टिकल 31। 31 से संबंधित क्या-क्या बातें ध्यान रखनी है। सबसे पहले आर्टिकल 31 में क्या आता है, right to property. Right to property जो है पहले मौलिक अधिकार था, अब ये क्या हो गया है, अब ये एक कानूनी अधिकार बन चुका है। अब ये क्या है, एक लीगल राइट है। आपसे वो क्वेश्चन क्या पूछेगा, what is the constitutional status of right to property. तो राइट टू प्रॉपर्टी का कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस क्या है, ये आपका एक मौलिक अधिकार नहीं है, अब ये आपका एक कानूनी अधिकार है, एक लीगल राइट है। कौन से आर्टिकल में आता है, 300 ए में आता है। पहले किस में आता था, 31 में आता था। ये चेंज कब किए गए, ये चेंज किए गए 1978 में। चवालीसवां संशोधन हुआ, चवालीसवां अमेंडमेंट हुआ 1978 में, जिसमें ये चेंजेस किए गए। तो इन सभी बातों का आप सब ध्यान रखिएगा, आर्टिकल 31 से संबंधित इन सभी बातों को यहां पर ध्यान रखिएगा। क्लियर है? चलिए ओके, तो अब बात करते हैं आगे, ठीक है। तो ये हुआ बात आर्टिकल 31 के बारे में। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल को मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं और वो है गाइस आर्टिकल 32। और आर्टिकल 32 में क्या आता है, आर्टिकल 32 में आता है right to constitutional remedies. Right to constitutional remedies यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार। यहां पर आपके संवैधानिक उपचारों का अधिकार आपको दिया गया है। अब इससे संबंधित कुछ बातें हैं जो पहले आप लोगों को पता होनी चाहिए। सबसे पहला यह है कि आर्टिकल 32 को क्या कहा गया है। सो आर्टिकल 32 को, हमारे संविधान के अनुच्छेद 32 को heart and soul of constitution कहा गया है। It is known as the heart and soul of the constitution. ये शब्द इसके लिए किसने इस्तेमाल किए थे? तो ये शब्दों का इस्तेमाल किया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने इन शब्दों का इस्तेमाल किया था, ठीक है। किसने किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने इस, इन शब्दों का इस्तेमाल किया था फॉर पर्टिकुलरली आर्टिकल 32। ओके, यहाँ पर एक बच्चे ने लिखा, प्रियंका ने, आर्टिकल 32 मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। बच्चे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो हम पर्टिकुलरली अमेंडमेंट 42 के लिए इस्तेमाल करते हैं, इसको तो हम हार्ट एंड सोल कहते हैं, ठीक है। दूसरा, आपसे कोई ये पूछ ले कि संविधान की चाबी किसको कहते हैं, तो संविधान की चाबी कहा जाता है आपके प्रियम्बल को, संविधान के प्रस्तावना को, प्रियम्बल को चाबी कहा जाता है। और ऐसा कहने वाले व्यक्ति कौन थे? वो थे पंडित ठाकुर दास भार्गव। वो कौन थे? पंडित ठाकुर दास भार्गव वो व्यक्ति थे जिन्होंने संविधान की चाबी कहा था किसको? प्रियम्बल को। इस बात को भी आप सब ध्यान रखिएगा। क्लियर है?
चलिए आगे बात करते हैं। अगली चीज आ जाती है heart and soul of the constitution. Doctor Bhimrao Ambedkar ने इसको ये शब्द दिए। अब इसको क्यों कहा गया, ठीक है, ये क्या है आर्टिकल 32, इसको नाम देखिए क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी यानी कि उपचार, ठीक है। अब भाई देखो, आपके मौलिक अधिकारों पर मैंने आपको एक बात कही कि मौलिक अधिकार आपको कैसे हैं, गारंटीड हैं, ये आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, इनको कोई नहीं रोक सकता। अब भाई, अब कोई और, कोई ऐसा थोड़ी है कि संवैधानिक सभा ने कोई पुलिस वाले बनाए थे कि भाई तुम सारी जिंदगी तुम यही देखते रहना। उन्होंने जो है ये काम किसको दिया, उन्होंने ये काम दिया सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट जो होती है वो यहाँ पर जो है क्या करती है, गार्जियन, या फिर आप कह सकते हो जुडिशियरी। किसको ये काम दिया, जुडिशियरी को ये काम दिया गया कि आप लोगों के मौलिक अधिकारों को देखें कि वो उनका वायलेशन ना हो। अगर आपको याद हो, मैंने आपको आर्टिकल 13 बताया था इसी सेशन में पीछे पिछले हफ्ते कि आर्टिकल 13 ये कहता है कि आपके मौलिक अधिकारों को कोई भी हनन नहीं कर सकता, चाहे वो यूनियन हो, स्टेट हो, यूनियन टेरिटरी हो, लोकल बॉडीज हो, पब्लिक कंपनीज हो। वे अपनी पॉलिसी बनाते समय ये बात ध्यान रखेंगे कि आपके मौलिक अधिकारों का हनन ना हो। तो आप इसीलिए यहां पर एक बात ध्यान रखें कि अंडर आर्टिकल 32 इफ द सेंटर, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बात कर रहा हूं, violates, if the central government violates the fundamental right, then the person can directly move to the Supreme Court. Then the person can move to the Supreme Court. भाई अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो वो व्यक्ति को कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, सीधा वो कहां पर जाएगा, सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट जाएगा, वहां पर याचिका लगाएगा, सुप्रीम कोर्ट उसकी याचिका पर बात करेगी और देखेगी कि क्या किया जा सकता है। तो इसको हम कहते हैं आपके आर्टिकल 32। तो आर्टिकल 32 में centre violates the fundamental right, ठीक है। अगर केंद्र सरकार आपके किसी मौलिक अधिकार का हनन करती है तो आप सीधा कहां पर जाओगे, सुप्रीम कोर्ट। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट जो है वो क्या करेगी कि आपके मौलिक अधिकारों को बचा सके। तो मैंने एक शब्द का इस्तेमाल किया था बच्चों, रिट्स। क्या इस्तेमाल किया था, रिट्स, ठीक है। ये रिट्स का उपयोग करेगी कि रिट्स को उपयोग करके आपके मौलिक अधिकारों को बचाएगी। अब ये रिट्स जो सुप्रीम कोर्ट लगाएगा, आपसे यहां पर एक और क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। आप कौन से आर्टिकल के तहत सुप्रीम कोर्ट गए, 32 के तहत। सुप्रीम कोर्ट ने क्या लगाया, रिट लगाया। कौन से आर्टिकल के तहत, वो आपसे ये पूछ लेगा कि सुप्रीम कोर्ट जो रिट्स इशू करता है वो कौन से आर्टिकल के तहत करता है। तो हमेशा याद रखिएगा आर्टिकल 139, अनुच्छेद एक सौ उनतालीस के तहत जो सुप्रीम कोर्ट होता है वो रिट इशू करता है अनुच्छेद एक सौ उनतालीस के तहत। वो ये कहता है कि आप जो है मौलिक अधिकारों का अगर हनन होगा तो मैं क्या इशू करूंगा, रिट। तो रिट कौन से अनुच्छेद के तहत इशू होते हैं, एक सौ उनतालीस। जाते किसके तहत हो, 32 के तहत। बात क्लियर है। कौन इशू करेगा, सुप्रीम कोर्ट इशू करेगा। इतनी बातें आप इसमें ध्यान रखिएगा। अच्छा, यहां पर जो है एक और सिमिलैरिटी है आर्टिकल 32 और एक आर्टिकल होता है आपका आर्टिकल 226।
अनुच्छेद 32 और 226 में एक सिमिलैरिटी है, वो क्या है कि 226 के तहत अगर किसी राज्य सरकार, किसी स्टेट गवर्नमेंट ने या उसके एम्प्लॉय ने आपके मौलिक अधिकारों का हनन किया तो फिर आप कहां पर जाओगे? फिर आप जाओगे राज्य के उच्च न्यायालय में। फिर आपको सुप्रीम कोर्ट जाने की जरूरत नहीं है, आप कहां जाओगे? राज्य के उच्च न्यायालय में। और उच्च न्यायालय भी क्या जारी करेगा? रिट जारी करेगा। क्या जारी करेगा? रिट जारी करेगा। और ये जो रिट होंगे ये कौन से अनुच्छेद के तहत जारी करेगा? 226 के तहत। कौन से अनुच्छेद के तहत? 226 के तहत जारी करेगा कि नहीं करेगा? तो I hope सबको ये बातें क्लियर हो गई होंगी। जल्दी से बता दीजिए एक बार, यहां तक सबको क्लियर है कि नहीं है। चलिए मैं थोड़ा सा देखो पढ़ाने में मशगूल हो जाता हूं तो आप लोगों के कमेंट में ऐसा नहीं है, मैं देखता रहता हूं। आर्टिकल 32 बच्चे प्रियंका मैंने वही बताया कि आर्टिकल 32 और 226 में क्या फर्क है कि 32 के तहत आप सुप्रीम कोर्ट जाते हो जब आपके वायलेशन होते हैं किसके द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट या उसके किसी अधिकारी द्वारा। जब आप 226 के तहत कहां जाते हो, हाई कोर्ट जाते हो, जब आपके स्टेट गवर्नमेंट आपके मौलिक अधिकारों का वायलेशन करता है। ठीक है, चलिए, so very clear to all of you I guess. जी बिल्कुल, राहुल गौतम ने बिल्कुल सही बताया, मंडे से वेडनेसडे शाम चार बजे क्लास होती है और ये क्लास जो है मंडे से सैटरडे होगी, कुछ दिन में हो जाएगी, चिंता मत कीजिए, इसी महीने में ये मंडे से सैटरडे रेगुलर क्लासेस हो जाएंगी। ठीक है, अब ये रिट्स क्या होते हैं? देखो राहुल गौतम ने काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पर दो राहुल गौतम है, एक राहुल गौतम पहले से हैं और एक दोबारा आए हैं। तो देखो रिट्स क्या होते हैं। अब ये रिट्स जो होते हैं इनको हम देखिए फुल पूरी तरह से इनको कहते हैं प्रीरोगेटिव रिट्स। इनको क्या कहते हैं? प्रीरोगेटिव रिट्स कहते हैं। और ये जो प्रावधान है रिट्स का, ठीक है, यानी ये जो एक तरह से ये क्या क्या होता है, एक तरह से आप इसको ये समझो कि ये कोर्ट का ऑर्डर होता है। ठीक है, ये रिट क्या होता है? कोर्ट का एक ऑर्डर होता है जो कोर्ट जारी करता है अगर किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार छीने जा रहे हैं तो। ठीक है, तो सिंपल भाषा में ये होती है। रिट्स जो होते हैं ये हमने कौन से देश से उधार लिए हैं? जैसे कि आपको बताया कि संविधान उधार लिया हुआ संविधान है, तो ये हमने लिए हैं यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन के संविधान से। ठीक है, ब्रिटेन का जो अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है वहां से हमने ये प्रीरोगेटिव रिट्स नाम के इस शब्द को उठाया है। और रिट्स जो होते हैं गाइस ये होते हैं आपके पांच प्रकार के। ये कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार। वो आपसे सिंपल क्वेश्चन यही पूछ लेगा कि how many type of writs are there, तो हमेशा याद रखिएगा रिट्स कितने प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के रिट्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं उस पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले हैबस कॉर्पस। हैबस कॉर्पस जो होता है इसको हिंदी में कहते हैं परमादेश, इसको सॉरी इसको हिंदी में कहते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। सॉरी मैं परमादेश बोल गया, परमादेश नहीं कहते, परमादेश तो मैंडेमस को कहते हैं। इसको हिंदी में क्या कहते हैं? इसको हिंदी में कहते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। क्या कहते हैं? बंदी प्रत्यक्षीकरण। अब ये क्या होता है सुनिएगा, इसमें आपको सेंटेंस क्या लिखा मिलेगा वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सेंटेंस आपको लिखा मिलेगा you may have the body, you may have the body. तो आपके पास व्यक्ति है, हमें लगता है आपके पास व्यक्ति है। अब आप लोगों को अगर पता हो और याद हो तो आर्टिकल 22 मैंने आपको बताया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर कोई व्यक्ति गिरफ्तार होता है तो 24 घंटे के अंदर उसे मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। अगर ऐसा आप करने में नाकामयाब रहते हैं, पुलिस वाले नाकामयाब रहते हैं और उनके खिलाफ तहरीर दे दी जाती है कोर्ट में कि भैया पेश क्यों नहीं कर रहे हो, तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट क्या करेगी, इनके ऊपर याचिका दायर कर देगी। कौन सा, habeas corpus. Habeas corpus writ लगा देगी। कहने लगे भाई हमें लगता है व्यक्ति तुम्हारे पास है, जरा इसको पेश करो। और ये कोई जरूरी नहीं है कि हैबस कॉर्पस किसी अथॉरिटी पर या किसी जो है मिनिस्ट्री पर ही लगे, ये आपके किसी इंडिविजुअल पर भी लग सकता है। तो ये इस प्रकार के रिट्स होते हैं। तो ये रिट्स जो है हैबस कॉर्पस, इसमें क्या कहा गया, you may have the body. यहां से क्वेश्चन कैसे बनेगा, क्वेश्चन यहां से ऐसे बनेगा कि आपसे वो सेंटेंस लिख के दे देगा कि you may have the body, हमें लगता है व्यक्ति तुम्हारे पास है। ये कौन से रिट के तहत बताया गया है, हैबस कॉर्पस के तहत ये बताया गया है। किसके तहत बताया गया है, हैबस कॉर्पस के तहत ये बताया गया है। सो हैबस कॉर्पस यानी कि बंदी प्रत्यक्षीकरण, you may have the body. अब एक एग्जांपल समझो भाई, मान लो कि किसी व्यक्ति का पुलिस वालों से झगड़ा चल रहा था और पुलिस वालों ने अपनी पर्सनल खुन्नस निकालने के लिए उस व्यक्ति को जो है उठा लिया, गिरफ्तार गिरफ्तार किया एक तरह से, लेकिन उसको मैजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं किया, क्योंकि मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करते तो मैजिस्ट्रेट ये पूछता कि भाई इसका गुनाह क्या है, तुम कहते भाई मेरी पर्सनल खुन्नस है, तो मैजिस्ट्रेट क्या करता, उल्टा पुलिस वाले के ऊपर क्या कर देता, पेनल्टी लगा देता। तो पुलिस वाले को क्या करना है, उसको अपनी खुन्नस निकालनी, तो उसने उठाया और ले जाकर कहीं पे पीट रहा है। अब ये जो बात है ये सुप्रीम, ये कोर्ट में पहुंची और कोर्ट ने कहा कि भाई हमें लगता है व्यक्ति तुम्हारे पास है, जरा इसको पेश करो, ठीक है, अगर मार दिया है तो बताओ कैसे मारा, कहां मारा, और नहीं किया तो उसको पेश करो, हम पूछना चाहते हैं कि क्या हुआ है। तो ये होता है गाइस हैबस कॉर्पस। ये उस स्थिति में लगाया जाता है जब व्यक्ति का कोई पता नहीं चल रहा होता, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला आता है गाइस मैंडेमस। मैंडेमस पर चर्चा करते हैं। मैंडेमस को हिंदी में कहते हैं परमादेश। मैंडेमस को हिंदी में कहते हैं परमादेश, ठीक है। यानी कि इसमें क्या सेंटेंस लिखा मिलेगा, इसमें सेंटेंस लिखा मिलेगा वी कमांड। क्या सेंटेंस लिखा मिलेगा, वी कमांड, यानी कि हम आदेश देते हैं, वी कमांड। सुनिएगा भाई, जैसे फॉर एग्जांपल मान के चलो कि कोई व्यक्ति है, ठीक है, आपने आपका किसी व्यक्ति के साथ झगड़ा हुआ और हाथापाई हुई और उस व्यक्ति ने और उसके दोस्तों ने मिलकर जो है उस सामने वाले व्यक्ति को खूब पीटा।
बाद में वो व्यक्ति जो है वो पुलिस थाने गया और पुलिस थाने में जाके जो है उसकी रिपोर्ट लिखाने लगा। तो पुलिस वालों को जैसे ही उस व्यक्ति का नाम बोला गया कि इस व्यक्ति के खिलाफ रिपोर्ट लिखवानी है, पुलिस वाले ने रिपोर्ट लिखने से मना कर दिया। जब पुलिस वाले ने रिपोर्ट लिखने से मना कर दिया तब तुम्हें पता चला कि भाई वो व्यक्ति जो है किसी विधायक का या किसी एमएलए का बेटा है, इस वजह से उसके खिलाफ रिपोर्ट नहीं लिखी जा रही। तो अब क्या होगा, अब तुम्हारे तुम्हारे साथ तो अन्याय हो रहा है, तुम्हारे मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है। कौन से मौलिक अधिकार का? आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 क्या कहता है? इक्वालिटी बिफोर लॉ, कानून के समक्ष समानता। और वो जो पुलिस वाला है वो तुम्हें समान नहीं मानता, वो कहता है कि भाई नहीं उसके खिलाफ तो नहीं लिखूंगा। तो ऐसे में क्या होगा, ऐसे में तुम जाओगे हाई कोर्ट में जाओगे और कोर्ट में जाकर तुम रिट जारी करवाओगे, कौन सा? मैंडेमस। और कोर्ट जैसे ही ये रिट जारी करेगा उस पुलिस वाले पर, वी कमांड, हम आदेश देते हैं, तो उस व्यक्ति को एफआईआर भी लिखनी होगी और एफआईआर के साथ साथ उसको जो है आगे की कार्रवाई भी करनी होगी। बाद की बात और है कि वो व्यक्ति छूट जाएगा, उसके पास पावर बहुत है, वो सब नहीं है, लेकिन आपके मौलिक अधिकार बच जाएंगे, आपका मौलिक अधिकार का हनन यहां पर नहीं होगा। बिल्कुल सही बात, ठीक है। सो आई होप सबको ये समझ में आया होगा। इसके बाद अगला आता है क्यू वारंटो। क्यू वारंट को बच-, क्यू वारंटो को बच्चों हिंदी में क्या कहते हैं? इसको हिंदी में कहते हैं अधिकार पृच्छा। इसको हिंदी में कहते हैं अधिकार पृच्छा। अधिकार पृच्छा क्या होती है, ध्यान से समझिएगा भाई। कोई व्यक्ति, कोई अथॉरिटी अगर अपने मौलिक, अपने अधिकारों का जो उसको पावर मिली है, अगर उसका वो एक्सप्लॉयटेशन करता है, पावर का एक्सप्लॉयटेशन करता है, यानी कि शोषण के लिए उन अधिकारों का इस्तेमाल करता है, तो उस पर भी क्या लगाई जा सकती है, उस पर यह रिट लगाई जा सकती है, क्यू वारंटो। आपने सुना भी होगा कई बार अधिकारी लोग ऐसा करते हैं कि अपने अथॉरिटी का, अपने पावर का गलत फायदा उठाते हैं। तो अगर ऐसे व्यक्ति के खिलाफ आप याचिका लगाते हो तो उनके ऊपर भी रिट जारी कर सकता है कौन? कोर्ट। और ये क्या जारी करेगा? ये करेगा अधिकार पृच्छा, पूछेगा जारी करके भाई किस अधिकार से, किस अधिकार से तुमने ये कार्य किया है। तो अधिकार पृच्छा यानी क्यू वारंटो। तो इसमें आपको क्या सेंटेंस लिखा मिलेगा बच्चों? इसमें लिखा मिलेगा बाय व्हाट अथॉरिटी। क्या लिखा मिलेगा? बाय व्हाट अथॉरिटी, यानी कि हिंदी में बोलें तो किस अधिकार से तुमने ये कार्य किया, ठीक है। तो आपको हमेशा ना सेंटेंस ध्यान रखना है रिट्स में। रिट्स में आपको हमेशा क्या ध्यान रखना है? सेंटेंस। सेंटेंस से संबंधित पूछेगा कि ये सेंटेंस कौन से रिट के तहत बोला जाता है। क्लियर है बात? चलिए इसके बाद अगला आ जाता है गाइस सेर्टियोररी, ठीक है। सेर्टियोररी के बारे में आपको पहले मैं एक बात बता दूं कि ये ज्यादातर आपके जो जुडिशियल बॉडी यानी कि कोई न्यायपालिका वाली बॉडी या फिर क्वासी जुडिशियल यानी कि अर्ध न्यायपालिका, ठीक है, यानी कि जैसे ट्रिब्यूनल्स हुए या लोअर कोर्ट्स हुए, उन सब पर ये सेर्टियोररी रिट लगता है। सेर्टियोररी रिट में आपको सेंटेंस क्या लिखा मिलेगा? इसमें लिखा मिलेगा to inform, और to certify, to inform और टू सर्टिफाई, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें पेंडिंग केसेस को ट्रांसफर किया जाता है। इसमें क्या किया जाता है, पेंडिंग केसेस को ट्रांसफर किया जाता है from the lower court to the higher court. Lower court higher court को भेजती है, यानी जैसे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट को या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हाई कोर्ट को। एग्जाम्पल के तौर पे समझो, यहाँ पे एक्चुअली होता क्या है, यहाँ पे ये देखा जाता है कि कोई केस ऐसा है जो कि पब्लिक इंटरेस्ट में है, जो बहुत ही ज्यादा पब्लिक इंटरेस्ट में है, यानी कि लोगों की नजर है इस केस पर कि क्या इस केस में न्याय होगा। अब जब लोगों की नजर है तो पूरे देश की नजर है, हमारी सुप्रीम कोर्ट की भी नजर है और बड़ी-बड़ी अदालतों की भी नजर है, तो वो भी नजर रखेंगे कि क्या इस केस में न्याय होगा। अगर मान लो नहीं होता है, वहां पर लैक ऑफ जस्टिस होता है, वहां पर जस्टिस जो है वो ठीक प्रकार से नहीं होता, तो ऐसे केसेस में जो हायर कोर्ट होगा वो उस लोअर कोर्ट को क्या भेजेगा, उसको रिट भेजेगा सर्टियोररी। इसको हिंदी में कहते हैं उत्प्रेक्षण। हिंदी में क्या कहते हैं, उत्प्रेक्षण कहते हैं। तो उत्प्रेक्षण रिट भेजेगा या फिर सर्टियोररी भेजेगा और उससे कहेगा कि भाई इस केस को जल्दी से जल्दी मेरे पास ट्रांसफर करो, मैं इस केस में जो है देखूंगा कि क्या किया जा सकता है। तो जुडिशरी को बचाने के लिए वो जो लैक ऑफ जुडिशरी है वो खत्म ना हो जाए, वहां पर अन्याय ना हो किसी के साथ, तो ऐसे केसेस में क्या किया जाता है, ये रिट जारी किया जाता है। मैंने आपको क्या कहा, ये ज्यादातर lower higher court lower court पर जारी करता है, ये पब्लिक, अ, पर्टिकुलरली इंडिविजुअल पर या फिर जुडिशरी से बाहर किसी अथॉरिटी पर जारी नहीं किया जाता। इन सभी बातों को आप सब सर्टियोररी से संबंधित ध्यान रखिएगा। अगला बात करते हैं प्रोहिबिशन। प्रोहिबिशन में आपको जो सेंटेंस लिखा मिलेगा वो क्या लिखा मिलेगा, टू फॉरबिड, टू फॉरबिड। अच्छा, अब जितने भी बच्चे यहाँ पर मुझे इस समय देख रहे हो, मैं आप लोगों से एक बात करना चाहूंगा, सभी के सभी बच्चे केवल मेरी तरफ ध्यान दीजिए और जो जो बच्चे लिख रहे थे वो बच्चे लिखना बंद कीजिए और अभी के अभी पेन रख के केवल ये कमेंट कीजिए कि हाँ हमने लिखना बंद कर दिया। जल्दी से कीजिए एक बार। जितने भी बच्चे मेरे साथ बने हुए थे, सभी बच्चे जितने भी बने हुए हैं, सभी बच्चों से अनुरोध है कि लिखना बंद कीजिए और केवल और केवल ये बताइए कि हाँ आपने लिखना बंद कर दिया। जल्दी से कीजिए। मेरी इतनी बात तो मान ही सकते हो मेरे हिसाब से कि हाँ लिखना बंद करो और जल्दी से यहाँ पर आप जो है बोलना शुरू करो कि हाँ हमने लिखना बंद कर दिया। टू फॉरबिड, टू फॉरबिड, और इसको प्रोहिबिशन को हिंदी में कहते हैं निषेध, हिंदी में कहते हैं निषेध, ये भी बात ध्यान रखिएगा। ओके, तो बच्चों ने लिखना बंद कर दिया, प्रियंका ने तो एटलीस्ट कर ही दिया, बाकी बच्चे भी I hope कर दिए होंगे लिखना बंद, ठीक है। सो यही होता है गाइस क्या आपका प्रोहिबिशन, यही होता है प्रोहिबिशन। इसको समझिए, हायर कोर्ट जो होता है वो लोअर कोर्ट पर इसको लगाता है। इसमें भी सेम चीज होती है कि ये न्यायपालिका से न्यायपालिका पर लगता है, ठीक है। दूसरी चीज इसमें क्या होती है कि यहां पर जैसे मान लो एक केस, एक आपको आर्टिकल बताता हूं, आर्टिकल 131, आर्टिकल 131, आर्टिकल 131 जो होता है इसमें आपका ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन आता है। क्या आता है? ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, यानी कि सही न्याय, ठीक है। इसमें क्या आता है? सही न्याय। ये किससे संबंधित है? मान लो कोई केस है जैसे कि स्टेट वर्सेस स्टेट, ठीक है, यानी कि राज्य बनाम राज्य, या फिर स्टेट वर्सेस यूनियन, ठीक है, इस तरह के कोई केसेस हैं, या फिर स्टेट वर्सेस यूनियन टेरिटरीज, इस तरह का कोई केस है, तो ऐसे केसेस जो होते हैं केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट में सुने जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आपका कावेरी वाटर डिस्प्यूट है, ठीक है, क्या है? कावेरी वाटर डिस्प्यूट है। तो कावेरी वाटर डिस्प्यूट जो है उसके ऊपर ट्रिब्यूनल तो बना हुआ है, वाटर ट्रिब्यूनल, लेकिन वो ट्रिब्यूनल किसने बनाया, वो किसके कहने पर बना? सुप्रीम कोर्ट। फिर उसने देखा कि किसको कितना पानी मिलना चाहिए, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि ऐसे केसेस केवल सुप्रीम कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट उन केसेस पर यह रिट जारी करेगा जिसमें उसे लगता है कि जो लोअर कोर्ट है, ठीक है, जैसे कि हाई कोर्ट है किसी राज्य की, तो ये जिस पर फैसला देने वाली है ये उसके ज्यूरिसडिक्शन से बाहर की चीज है, out of the jurisdiction of that particular high court. तो अगर सुप्रीम कोर्ट को ये लगता है तो सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करेगा, कहेगा भाई रुक जाओ, ठीक है, क्या कहेगा? जैसे मैंने आप लोगों को कहा रुक जाओ, ये कहेगा भाई रुक जाओ, आप इस पर जो है फैसला नहीं दे सकते, इस केस को फॉरवर्ड कीजिए मेरे पास। तो प्रोहिबिशन और सेल्टियोररी यानी कि निषेध और उत्प्रेक्षण में अंतर है। क्या? सेल्टियोररी में वो इंतजार करेगा कि वहां पर देखेगा कि वहां पर क्या न्याय वहां पर मिल रहा है, अगर नहीं मिल रहा तो भेजो मेरे पास, मिल रहा है तो ठीक है। प्रोहिबिशन में वो न्याय करने का मौका ही नहीं देगा, वो सीधा कहेगा भाई रुक जाओ, तुम इस पर न्याय नहीं कर सकते, इसको मेरे पास भेजो। बात क्लियर है सभी बच्चों को यहां तक की? बात क्लियर है यहां तक? आ, यश वर्मा जो तुमने क्वेश्चन पूछा है ना जिस तरह का, ठीक है, तो वो चीज ये है कि मेरे हिसाब से कि थोड़ा सा दिमाग का यूज करना शुरू करो तो जीवन में सफल हो जाओगे, है ना। और अगर दिमाग का इस्तेमाल नहीं कर सकते तो बेटा प्रिपरेशन करना छोड़ दो, वो जाके तुम कैरी मिनाटी विनाटी देखो, तुम उसी लायक हो, ठीक है। चलो तो गाइज I hope आज का सेशन सबको पसंद आया होगा। और ये था आपका आर्टिकल 31 और 32। तो यहाँ से संबंधित जितनी भी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी है आप इनको तैयार कीजिए, प्रिपेयर कीजिए। I hope आपने पिछले सेशंस देखे होंगे, नहीं देखे हैं तो इससे पहले वाले सेशंस देखिए, आपको फंडामेंटल राइट का पूरा बेसिक्स आपको समझ में आ जाएगा। उसके अलावा गाइज मेरे बैचेस आ रहे हैं, एक AFCAT बैच जो है आज से सुबह शुरू भी हो चुका है, जो कि 13 जुलाई 2020 से सुबह 10 से 1 बजे तक होता है। इसमें मेरी क्लासेस होती हैं सुबह 10 से 12। तो इसमें मैं जनरल अवेयरनेस, General Studies का पार्ट यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। दूसरी तरफ गाइज मेरा बैच आ रहा है एसएससी सीपीओ जो आ रहा है 15 जुलाई से, और इस बैच में मैं for the point of view SSC geography और पॉलिटी, ज्योग्राफी और पॉलिटी को यहाँ पे कवर कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पर पढ़िए, ठीक है, और इन बैचेस में जुड़िए। इनका डिस्क्रिप्शन आपको कमेंट बॉक्स में, नीचे डिस्क्रिप्शन, इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। For the maximum discount do use my referral code that is Y two zero three. मेरा रेफरल कोड है वाई टू जीरो थ्री और इन बैचेस में जुड़िए। ये मात्र आपको हज़ार से भी कम में ये बैचेस पड़ रहे हैं और इन बैचेस में जुड़कर आप जो हैं अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो गाइज चलिए बिल्कुल शाम को चार बजे मेरी क्लास होगी, ठीक है, शाम को चार बजे। हाँ, जितने भी बच्चे मेरे साथ बने हुए हैं, एक तो सबसे पहला काम भाई एक काम कर दो, जितने भी बच्चे हो एक तो चैनल को सब्सक्राइब करो जो बच्चे नए हैं। दूसरा जो बच्चे वीडियो में थे वो लाइक करके जाना, लाइक करे बिना मत जाना। और तीसरी चीज़ है भाई आ, कि शाम को चार बजे मेरी क्लास होगी इसी चैनल पर, वहाँ पर भी ज़रूर जुड़िएगा और वहाँ पर मैं आप लोगों के साथ पॉलिटी से संबंधित कुछ क्वेश्चंस पर डिस्कशन करने वाला हूँ, तो उस सेशन में भी ज़रूर जुड़िएगा। That will be informative session for for you all. So I hope session सबको पसंद आया। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैं चलता हूँ फिलहाल के लिए, मिलता हूँ शाम चार बजे। तब तक के लिए thank you all, God bless you all guys and bye guys.